Everyone, welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे
हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी worksheet number twenty class eighth mathematics की ये वर्कशीट है। इसमें हमने पढ़ना है दशमलव संख्याओं का वर्गमूल कैसे निकालते हैं। जो दशमलव से पहले हो उसको बोलते हैं पूर्णांक, और जो दशमलव के बाद हो उसको क्या बोलते हैं, दशमलव हिस्सा। अब हम सीखेंगे दशमलव भिन्नों का वर्गमूल कैसे निकाला जाए। देखो बेटा ध्यान से, सबसे पहले वर्गमूल निकालना है तेईस पॉइंट चार पाँच तीन का, ठीक है। अब ध्यान से देखना बेटा, सबसे पहला काम आपका क्या है, पेयर बनाना, जोड़े बनाना। और जोड़े कैसे बनाओगे, देखो दशमलव के बाद वालों के अलग से जोड़े बनेंगे, तो एक जीरो लगा दी जोड़े बनाने के लिए, ये जोड़ा पूरा हो गया, ये जोड़ा, ये जोड़ा, ठीक है। जो नंबर यहाँ लिखोगे वही नंबर यहाँ पे, ठीक है। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी थ्री से छोटा होता है, फाइव फाइव ज़ार पाँच पाँचू पच्चीस, पच्चीस जो होता है आपका छोटा बड़ा होता है, तो वो नहीं लिख सकते, तो चार चौक सोलह। यहाँ पे कितना बचा, सेवन। यहाँ से पूरा पेयर उतरेगा, पूरा जोड़ा उतरेगा, एक अकेली चीज़ नहीं उतरेगी। अब इसमें इसको क्या कर दो, प्लस, तो चार और चार आठ, जो नंबर यहाँ लिखोगे वही नंबर यहाँ पे। दशमलव के बाद वाला पार्ट शुरू हो चुका है तो दशमलव क्या कर दोगे, लगा दोगे, ठीक है। यहाँ पे लिखा आठ, यहाँ पे लिखा आठ, आठों आठों चौसठ, छः आठों आठों चौसठ और छः सत्तर बन गया। अब इसमें आठ को क्या कर दो, जमा, ठीक है। आठ अट्ठासी और आठ कितना बन गया, छियानवे, ठीक है। पाँच में से चार गया एक, यहाँ पे क्या बचा, चार, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पूरा पेयर उतरेगा, ये पूरा यहाँ पे क्या हो गया, उतर गया, ठीक है। जब मैं जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखो नौ चौक छत्तीस इसके आसपास आ जाएगा, क्योंकि जब मैं कैरी करूंगी वो दूंगी तो कैरी करूंगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे भी लिखा चार और यहाँ पे भी लिखा चार, तो कितना बन गया यहाँ से तीन आठ पाँच छः, तीन दशमलव स्थानों तक निकालना है। तो ध्यान देना बेटा, यहाँ पे फोर जमा किया तो कितना बन गया, नौ छः आठ। इसमें से इसको घटाओगे तो कितना बन जाएगा, दो सात चार, यहाँ पे दो जीरो पेयर बन के एक्स्ट्रा, क्योंकि ये इससे भाग नहीं होगा तो दो जीरो और आ गई। अब यहाँ पे देखो जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, टू, ठीक है। अब इसको देखो ना, नौ दूनी अठारह, नौ दिया सत्ताईस, सत्ताईस से ज़्यादा हो जाएगा कुछ ना कुछ कैरी करके तो दो पे जाएगा। तो अब देखो तीन दशमलव स्थानों तक आ गया, सोल्व करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा लिख दो यहाँ पे तेईस पॉइंट चार पाँच तीन का जो स्क्वायर रूट है या वर्गमूल है आपके पास कितना आएगा, चार पॉइंट आठ चार दो, ठीक है। आगे आ जाओ सेकंड पार्ट में, सेकंड वाला क्या कह रहा है, वन पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। सबसे पहले दिखती बात है बेटा, दो में तो पूरा होगा नहीं, ठीक है, तो और ज़ीरो लगेंगी, और ज़ीरो लगा लो, एक दो, इसका पेयर, इसका जोड़ा, ये तो है ही बिना जोड़े के, ठीक है, तो एक एकम एक हो गया, ठीक है, ये ज़ीरो पूरा पेयर उतारा। अब दशमलव के बाद की बात आ गई है तो यहाँ पे क्या लगा दूंगी, दशमलव, ठीक है। फिर किस पे जाएगा, एक और एक, इसमें इसको क्या कर दूंगी, जोड़ दूंगी, कितना आ गया दो, जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, तो तेईस दिया उनहत्तर, तेईस पे तो जाएगा नहीं, तो बाईस दूनी चवालीस चला गया, तो बाईस दूनी चवालीस, तो यहाँ से कितना बचा तेईस, ऊपर से आ गई ये दो ज़ीरो, इसमें क्या किया, दो जोड़ा, कितना आ गया चौबीस, जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, तो यहाँ पे किस पे जाएगा ये नौ पे, नौ दूनी अठारह, तभी तो जाएगा, नौ ते सत्ताईस ना, यहाँ पे अगर मैं तीन लिखूंगी नौ तो नौ, नौ ते सत्ताईस ज़्यादा हो जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो देखो अब कितना आ गया यहाँ पे, जब मैं इसको इससे भाग करूंगी तो मेरे पास कितना बचेगा यहाँ पे टू टू फोर वन, बाईस इकतालीस, ठीक है, इससे इसको गुना किया तो बाईस इकतालीस जब घटाऊंगी तो कितना बनेगा यहाँ पे उनसठ, और दो ज़ीरो और आ जाएंगी यहाँ से दो ज़ीरो, ठीक है। जब इसमें इसको जोड़ूंगी, नौ इसमें जोड़ूंगी तो मेरे पास कितना बन जाएगा दो पाँच आठ, जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ पे, ठीक है। यहाँ देखो पाँच है, दो दूनी चार, इससे छोटा होगा वही चाहिए तो दो से किया, ठीक है। अब इसको सोल्व करके देखने की ज़रूरत नहीं है, तीन दशमलव स्थानों तक निकाल लिया तो कितना आ गया वन पॉइंट वन, एक दशमलव छः सात का कितना आ गया एक पॉइंट दो नौ दो। क्लियर। अब आ जाओ अगले पे, अगला क्या कह रहा है दो आठ नौ पॉइंट सात, ठीक है। सबसे पहले वही जोड़े बनाऊंगी, जोड़े कैसे बनेंगे, इसकी जीरो लगा दी, ये बन गया, ये बन गया, एक एकम एक, यहाँ से बचा एक, ऊपर से ये आ गया, ठीक है, एक और एक, यहाँ पे इसके सामने क्या आ जाएगा दो, ठीक है। जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, सत्ताईस से, ठीक है, तो सत्ताईस सत्ते एक सौ नवासी हो गया पूरा डिवाइड ज़ीरो, ये पूरी डिजिट यहाँ उतारी। अब दशमलव के बाद की बात हो रही तो दशमलव अब आएगा, ठीक है। अब देखो सत्ताईस में क्या जोड़ना है, सात, सत्ताईस में सात जोड़ूंगी तो कितना बन जाएगा चौंतीस, जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर कहाँ लिखूंगी, यहाँ लिखूंगी। तो ध्यान देखना बेटा, ये तो दो दो अक्षर का नंबर, ये तीन अक्षर का नंबर, यहाँ लिखने लिखना तो कुछ ना कुछ है ही, अगर नहीं लिखूंगी तो पॉसिबल नहीं है। जीरो भी अगर मैंने लिख दिया तो भी ये ज़्यादा बन जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना बेटा, तो जो नंबर मैं यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ लिखने पे ही नंबर बड़ा हो जाएगा, तो डिवाइड तो होगा नहीं, एक और जीरो उतारनी पड़ेगी, एक जीरो और उतारनी पड़ेगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगी जीरो। जब आप एक एक्स्ट्रा चीज़ उतारते हो बिना डिवाइड किए तो क्या लग जाती है जीरो, बिना भाग किए। तो यहाँ से कितना आ गया दो, दो पे मैंने किया दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो चौक आठ, दो दिया छः, ठीक है। जब इसको सोल्व करूंगी तो यहाँ से बना सोलह, ऊपर से फिर वही पेयर वाली दो ज़ीरो उतार ली, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तीन सौ बयालीस में दो जोड़ूंगी तो तीन सौ चवालीस हो जाएगा। अब तीन सौ चवालीस के बाद जो नंबर यहाँ लिखना है, ठीक है, अब तीन सौ चवालीस के बाद यहाँ पे मान लो मैं एक भी लिखती हूँ, यहाँ पे भी एक लिखती हूँ तो भी वो इससे बड़ा हो जाएगा, तो ये तो सोलह सौ, ये तीन, ये तीन हज़ार कुछ, तो इसके बाद भी डिवाइड नहीं हो रहा, तो यहाँ पे क्या लगा दी ज़ीरो अगेन, तो तीन दशमलव स्थानों तक ही निकालना है, तो कितना आ गया यहाँ से वर्गमूल किसका, दो सौ नवासी पॉइंट सात का सत्रह पॉइंट ज़ीरो दो ज़ीरो। क्लियर। आगे आ जाओ लास्ट पार्ट पे। लास्ट पार्ट आपका क्या कह रहा है देखो, चार सौ छप्पन पॉइंट एक दो तीन। सबसे पहले जोड़े बनाओ, इस पे लगा दी ज़ीरो, ये बन गया, ये बन गया, ये बन गया, ठीक है। तो आप देखो दो दूनी चार पूरा गया, यहाँ पे ज़ीरो, ये छप्पन पूरा उतारा, दो और दो चार, जो नंबर यहाँ लिखोगे वही नंबर यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे इकतालीस एक कम इकतालीस, दो पे करोगे तो चौरासी हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। छप्पन में से इकतालीस गया, आपका बना पंद्रह, यहाँ से ये उतारा पूरा, अब दशमलव के बाद की बात है तो यहाँ क्या लग गया दशमलव, ठीक है। इकतालीस और एक, एक जोड़ोगे तो कितना आ गया बयालीस, जो नंबर यहाँ लिखोगे वही नंबर यहाँ पे लिखोगे, तो तीन पे गया, तीन पे जाएगा तो कितना बनेगा बारह सौ उनहत्तर, जब इसको घटाओगे तो कितना बनेगा चौबीस दो सौ तैंतालीस, ठीक है। ऊपर से ये उतरेगा, अब ये आ गया, जब इसमें तीन जोड़ोगे तो कितना बन जाएगा चार सौ छब्बीस, चार सौ छब्बीस जो नंबर यहाँ लिखोगे वही नंबर यहाँ पे मैंने लिख दिया पाँच। जब चार हज़ार दो सौ पैंसठ को पाँच से गुना करोगे तो यहाँ पे मेरे पास कितना बन जाएगा बेटा इक्कीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, ठीक है। अब देखो इसमें इसको क्या करना है, जोड़ना है, तो प्लस करोगे तो चार दो सत्तर हो जाएगा। अब जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ पे, पहले इसको सोल्व कर लेते हैं, ये बनेगा तीन सौ और ऊपर से यहाँ से क्या आ जाएंगी ज़ीरो, ठीक है, दो ज़ीरो। जो नंबर यहाँ लिखूंगी वही नंबर यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया सात, यहाँ पे भी सात, ठीक है। अब इसको सोल्व करके देखने की जरूरत नहीं है, मल्टीप्लाई करके देखने की जरूरत नहीं है। तो कितना आ जाएगा, किसका वर्गमूल, वर्गमूल चार सौ छप्पन पॉइंट एक दो तीन का कितना आ गया इक्कीस पॉइंट तीन पाँच सात। क्लियर। तो बेटा ये थी worksheet number twenty. I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.